नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिनव सिंह और trickशाला में आप सभी का स्वागत है। आज Pipe और टंकी आप सबके भारी डिमांड पर मैं लेके आया हूं और ऐसा बेहतरीन ट्रिक बताऊंगा आपने कभी देखा नहीं होगा। बस पूरी वीडियो आपको देखना है, भागना मत कोई, पूरी वीडियो देखना। जो नए हो तो सब्सक्राइब भी करना, अच्छी लगे तो, लेकिन बाद में करना भाई, पहले देखो, ठीक है। जैसे Pipe ए व बी एक टैंक को क्रमशः 10 व 15 घंटे में भर सकते हैं, दोनों एक साथ उसे कितनी देर में भरेंगे? तो क्या करना है मालूम है, ऐसा सवाल आए तो दोनों को कर दो गुणा बटे दोनों का जोड़ दो। बात समझे कि नहीं? अब दोनों ये 15 था यहाँ पे, 15 150 हो जाएगा गुणा करोगे तो, और 15 10 25 हो जाएगा, 25 छक्का 150, मतलब कि दोनों 6 घंटे में भर देंगे। बात खत्म है कि नहीं? अब अगला देखो, दो Pipe ए और बी एक टैंक को क्रमशः 20 मिनट 30 मिनट में भर सकते हैं, तो दोनों Pipe एक साथ खोल दिए जाए तो कितनी देर में भरेंगे? तो फिर वही किस्सा है, 20 गुणे 30 बटे 20 प्लस 30, क्या बोलते हो? 20 तीन साठ छः सौ हो जाएगा, 600 बटे ये 50 हो जाएगा, ये से ये कट गया, बारह पंचे साठ बराबर बारह मिनट, बराबर बारह मिनट, बात खत्म। ध्यान समझना। अब ये वाला अब कॉन्सेप्ट भी बताऊंगा, ट्रिक भी बताऊंगा, सब कुछ बताऊंगा, बस देखते चलो। बस जब फंसेगा मामला तब। एक नल किसी हौज को 25 मिनट में भर सकता है, दूसरा 50 मिनट में खाली कर सकता है। बताओ यदि दोनों नल एक साथ खोल दिए जाएं तो हौज कितनी देर में भरेगा? अब इसको कैसे करोगे? देखो ये 25 मिनट में भर सकता है गुणे ये क्या करेगा माइनस पचास, क्योंकि ये खाली करेगा भाई, इसलिए माइनस पचास बटे ये क्या करेगा 25 भरेगा, और ये क्या करेगा माइनस पचास, क्या हो जाएगा माइनस पचास। अब बराबर क्या होगा, इन दोनों का गुणा करोगे पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, ये हो जाएगा बारह सौ पचास, लेकिन ये माइनस में है बटे ये माइनस पच्चीस आ जाएगा। बोलो अब माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ये, है कि नहीं? अब देखो पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पचास आ गया, मतलब प्लस में पचास आया, तो पचास मिनट में भर जाएगा टंकी। अब समझे कि नहीं समझे बात, देखते चलो आगे। देखो एक Pipe किसी टंकी को 5 घंटों में पानी से भर सकता है और इस टंकी को कोई दूसरा Pipe 4 घंटे में खाली कर सकता है। यदि टंकी पूर्णतः भरी हुई है, चलो मान लो भरी हुई है, दोनों पाइपों को खोल दिया जाए तो टंकी निम्न समय में खाली हो जाएगी। देखो 5 घंटे में क्या करेगा, भरेगा, गुड़े 4 घंटे में खाली करेगा, माइनस चार बटे पाँच माइनस चार, क्योंकि माइनस चार मतलब 4 घंटे में खाली करेगा। अब देखो पाँच चौके बीस, ये माइनस बीस बटे एक आएगा, क्योंकि अब ये माइनस हो गया तो आया क्या अब उत्तर माइनस बीस। माइनस बीस का मतलब ये 20 घंटे में खाली हो जाएगा, माइनस आया मतलब 20 घंटे में ये खाली हो जाएगा। सिंपल सी बात है, समझ गए कि नहीं बात। अब अगला देखो, एक टंकी को नल ए के द्वारा 9 मिनट में भरा जा सकता है, इसमें लगे नल बी के द्वारा इसे खाली होने में कुल कितना समय लगेगा? जब ए और नल बी दोनों साथ साथ खुले होते हैं तो टंकी 10 मिनट में भरती है। ये सवाल अब बदल दिए। अब देखो मामला अब कॉन्सेप्ट का आता है। इसके पहले टाइम एंड वर्क आपको पढ़ा चुका हूं मैं, है ना, और बहुत कुछ पढ़ा चुका हूं, प्लेलिस्ट सब बनाते चल रहा हूं, जो जो पढ़ रहे हो पढ़ते चलो सब, ठीक है। अब देखो ए 9 मिनट में भर देगा, है ना, और A plus B, A plus B क्या करेगा, कह रहा है कि इसमें बी द्वारा इसे खाली होने में कुल कितना समय लगेगा जब ए बी सात खुले हो तो 10 मिनट। अच्छा, ए बी 10 मिनट में भरता है, दोनों मिलके 10 मिनट में भरते हैं, ए सिर्फ 9 मिनट में भरता है। तो अब इसका ले लें एलसीएम, कॉन्सेप्ट यह है, दोनों को ले लो एलसीएम आएगा 90। 90 का मतलब है कि 90 लीटर का वो टंकी है, 90 लीटर का वो टंकी है। तो हमको बताओ ये क्या करेगा, ये 9 मिनट में भर रहा है 90 लीटर, तो एक मिनट में कितना भरेगा? आप बोलोगे नौ दहा नब्बे, मतलब 10 लीटर ये एक मिनट में भरेगा। और ये क्या करेगा, ये दोनों मिलकर 10 मिनट में जब भरते हैं तो एक मिनट में 9 लीटर भरेंगे। इसका मतलब हमने क्या जाना, इसका मतलब ये जाना कि जो ए टंकी है वो एक मिनट में 10 लीटर भरता है और दोनों मिलकर नौ, नौ क्यों भरते हैं, क्योंकि जो बी नम, बी वाला नल है वो तो खाली कर रहा है ना, पूछ रहा है ना कि बी द्वारा इसे खाली होने में कितना समय लगेगा, तो बी क्या करता है, एक लीटर खाली कर देता है। भाई वो ऐसे भी द, ए दस लीटर भरा, इसमें भी दस लीटर भरेगा ए, इसमें भी दस लीटर भरेगा ए, लेकिन एक लीटर कम हो जा रहा है, मतलब कि बी एक लीटर खाली कर देता है, एक लीटर खाली कर देता है। तो हमको बताओ कि 90 लीटर खाली होने में कितना समय लगेगा, जब एक मिनट में बी एक मिनट में एक लीटर खाली करता है तो 90 लीटर खाली करने में 90 मिनट लग जाएगा। बात सीधा है एकदम, है कि नहीं। अब अगला देख लेते हैं। एक हौज की तली में एक छिद्र है, यदि हौज में छिद्र नहीं होता तो हौज 9 घंटे में भर जाता। समझ रहे हो, वही सवाल है ये भी। परंतु छिद्र होने के कारण उसे भरने में एक घंटा अधिक लगता है। यदि हौज पूरा भरा हो तो छिद्र उसे कितनी देर में खाली करेगा। देखो कह रहा है कि मान लो भरने में कह रहा है, देखो अगर छिद्र नहीं होता तो 9 घंटा लगता, मतलब वो 9 घंटे में भर जा रहा है, ठीक है। एक छिद्र है इस वजह से वो 10 घंटा लग जाता है। एकदम सेम सवाल है कि नहीं सवाल है, सेम सवाल है कि नहीं। 90 मिनट लगा तो सीधा, नहीं समझे भाई। इन दोनों का एलसीएम निकालोगे तो 90 आएगा, तो 90 मान लो कि 90 लीटर का टैंक है, तो 9 घंटे में भर रहा है टैंक, मतलब एक घंटे में 10 लीटर भर रहा है।
लेकिन छिद्र होने की वजह से वो दस घंटे लगा देता है, मतलब कि एक घंटे, एक, एक, एक मिनट में, एक घंटे मान लो, एक घंटे में नौ लीटर भर रहा है, इसका मतलब कि जो छिद्र है वो एक लीटर खाली कर देता है। तो एक लीटर खाली कर रहा है एक घंटे में, तो नब्बे लीटर नब्बे घंटे में। सवाल वही सेम है, थोड़ा सा चेंज करके घुमा दिया बस, कुछ नहीं है इसमें। इसको देखो, दो नल एक हौज को क्रमशः तीन तथा चार घंटे में भर सकते हैं तथा एक निकास नल उसे दो घंटे में खाली कर सकता है। यदि तीनों नल खोल दिए जाएं तो हौज कितने समय में भरेगा? देखो मान लो एक नल, बी नल, सी नल, तीन नल है, एक तीन मिनट में तीन घंटे में भरता है, एक चार घंटे में भरता है, ठीक है, और एक दो घंटे में खाली कर देता है। चलो ये भी लिख लो, दो घंटे में खाली कर देता है। कह रहा है कि तीनों नल खोल दिए जाएं तो हौज कितने समय में भरेगा, ठीक है, तथा हाँ, अब देखो इन तीनों को एलसीएम ले लो, इन तीनों का एलसीएम क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा। बारह का मतलब बारह लीटर का टैंक है, वो टैंक मात्र बारह लीटर का है, तो ये जो है तीन घंटे में भर रहा है, मतलब कि तीन चौके बारह, ये छः, मतलब कि सी नंबर वाला तो खाली कर रहा है, चार तीन सात, ये ये तीन एक मिनट में चार लीटर भर रहा है, ये तीन लीटर भर रहा है घंटे में, और सी वाला छः लीटर खाली कर देता है। तो ये दोनों चार तीन सात लीटर भरेंगे और ये खाली कर देगा, तो कुल कितना भरेगा एक घंटे में, मात्र एक लीटर भर पाएगा। एक घंटे में मात्र एक लीटर भर पाएगा बस, है कि नहीं? तो बारह लीटर भरना है तो बारह घंटे लग जाएगा। बात समझ में आएगा, एकदम सिंपल सा एकदम कर दिया। ये मान लो खाली करता है इसलिए इसको खाली करेगा भाई, जो जो जिसका काम है उस हिसाब से लगाएंगे। यदि दो नल ए और बी एक हौज को क्रमशः अट्ठाईस और बयालीस मिनट में भरते हैं, तीसरा नल सी इसी हौज को बयालीस मिनट में खाली कर सकता है। यदि तीनों नल एक साथ खोल दिए जाए तो हौज भरने में वही सवाल है। देखो एक है ए, एक है बी, एक है सी। ए क्या करता है, अट्ठाईस मिनट में भरता है, बी क्या करता है, बयालीस मिनट में भरता है, और सी क्या करता है, इस हौज को बयालीस मिनट में खाली कर देता है। अब देखो इसमें अगर दिमाग लगाओगे, माइंड कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया ना। अब तीनों का एलसीएम निकालोगे, फिर जैसे मैंने इसको पहले बताया, तीनों का एलसीएम निकाला, बारह आया, मतलब बारह लीटर का टैंक है, तो ये वाला खाली कर रहा है तो छः लीटर खाली करेंगे, ये दोनों चार लीटर भरेंगे, तीन लीटर भरेगा, है क्या ना? वैसे ये भी होगा। लेकिन समस्या क्या है इसमें दोस्तों, ये बी नंबर जो टैंक है ये बयालीस मिनट में भरेगा और ये बयालीस मिनट में खाली करेगा, मतलब ये दोनों बराबर काम कर रहे हैं, मतलब जितना ये भरेगा उतना ये खाली कर देगा, मतलब इसकी कोई जरूरत है इन दोनों की। जब ऐसी सवाल आए तो इन दोनों की कोई जरूरत ही नहीं है, सिर्फ बचा ये ये 28 मिनट में भरता है तो मतलब 28 मिनट में भरेगा। बात समझे कि नहीं भाई? ये जितना खाली करेगा उतना ही भरेगा, ये ये दोनों अपना जितना भरेगा उतना खाली कर देगा, उससे मतलब ही नहीं है। ये अपना चलता रहेगा, अपना काम करता रहेगा। तो 28 मिनट में भर रहा था, 28 मिनट में भर जाएगा। तो ऐसे सवाल को देखो, आरआरबी महेंद्रू घाट पता नहीं कौन सा एएसएम का है, अच्छा मतलब अच्छे एग्जाम का अच्छा क्वेश्चन है। इसको ऐसे भी कर सकते हो आप आसानी से। इसको देखो, दो Pipe ए तथा बी एक हौज को क्रमशः 30 मिनट 40 मिनट में भर सकते हैं। दोनों पाइपों को एक साथ चालू किया जाता है। यदि हौज 24 मिनट में भरना हो तो दूसरे Pipe को कब बंद करना चाहिए? देखो बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्यों इंपॉर्टेंट अभी समझाता हूं मैं। ए जो है और बी दो ही इसमें Pipe है ना, ये 30 मिनट में भरता है और ये 40 मिनट में भरता है। क्या बोलते हो, इतना पक्का है ना। अब दोनों का एलसीएम हो जाएगा 120। तो 30 मिनट में भरता है 120 लीटर का टैंक है, ठीक है। ये 30 मिनट में भरता है दोस्तों, इसका मतलब हो गया कि ये एक मिनट में 4 लीटर भरता है और ये एक लीटर एक मिनट में 3 लीटर भरता है। इतना पक्का है ना सबको। ये 4 लीटर भरता है, ये 3 लीटर भरता है। अब भरना कितना है, 120 लीटर भरना है। अब देखो, अब सवाल पे आते, कह रहा है कि यदि हौज 24 मिनट में भरना चाहिए, वैसे तो दो सवाल पे ही आते हैं, 24 मिनट में भरना हो तो दूसरे Pipe को कब बंद करना चाहिए। दूसरे Pipe मतलब ये वाला बंद करना है, ये वाला बंद करना है 3 लीटर वाला, लेकिन 4 लीटर वाला चलता रहेगा। तो पहले हमको बताओ, भरना है 24 मिनट में, इतना पक्का है ना, तो 24 गुणे 4, क्यों? क्योंकि 4 वाला चलता रहेगा जो कि 1 मिनट में 4 लीटर भर रहा है, है ना, और 24 मिनट तक चलता रहेगा, वो बंद नहीं होगा। तो इसको पहले 24 चौका छियानवे, मतलब दोस्तों 96 लीटर तो यही भर देगा 24 मिनट में, ए नंबर वाला, इतना पक्का है सबको। 96 लीटर तो यही भर देगा। तो 120 लीटर कुल भरना है, 120 में 4 घटाओगे 24 बचेगा। मतलब अभी ये जो बी नंबर है ये सिर्फ इसको 24 लीटर ही भरना है। कितने मिनट में भर देगा? 1 मिनट में 3 लीटर भरता है। तो 24 लीटर भरने के लिए आप कहोगे 8 तीन चौबीस, 8 आ जाएगा। मतलब कि 8 मिनट बाद बी वाला जो है इसको बंद कर दिया जाएगा। क्लियर है ना? एकदम एकदम ऐसे ही लगा ना सवाल, बहुत आसानी से हो जाएगा आपका। अब अगला देखते हैं। एक बर्तन को Pipe से अलग अलग क्रमशः 20 मिनट 30 मिनट में भरा जा सकता है। दोनों Pipe खोल देने पर पहला Pipe कब बंद कर, किया जाना चाहिए कि बर्तन 10 मिनट बाद भर जाए। देखो बंद करने के बाद 10 मिनट चलेगा बस। देखो एक है तीस बीस मिनट में भर रहा है और दूसरा 30 मिनट में भर रहा है, दोनों का एलसीएम होगा 60।
दोनों। अब बताओ एलसीएम मतलब 60 लीटर का वो टैंक है, तो 20 तिया 60, ये तीन एक मिनट में 3 लीटर भरेगा और ये एक मिनट में 2 लीटर भरेगा। अब ध्यान समझना, अब क्या कह रहा है दोस्तों कि पहला Pipe मतलब इसमें ये वाला बंद होगा, पहला Pipe कब बंद किया जाना चाहिए कि बर्तन 10 मिनट के बाद भर जाए। मतलब जब ये बंद हो जाएगा ऊपर वाला तो उसके बाद 10 मिनट ही चलना है, और 10 मिनट कौन चलेगा, ये वाला चलेगा, मतलब 10 दूना 20, तो ये 20 लीटर भरेगा 10 मिनट में। क्या बोलते हो, मतलब कि ये जो मान लो बी है, ये ये बी है और ये ए है, तो बी नंबर वाला अकेले 20 लीटर भरेगा, बाकी दोनों मिलकर 40 लीटर भरेंगे, ये दोनों मिलकर। तो भाई एक मिनट में दोनों 40 लीटर भर, 5 लीटर भर रहे हैं, देखो 3 2 5 है ना, ये एक मिनट में 3 लीटर, ये एक मिनट में 2 लीटर, तो दोनों मिलकर 5 लीटर एक मिनट में भरते हैं, तो 40 लीटर ये दोनों मिलकर भरेंगे, तो मतलब 5 से भाग दे दो, तो पाँच अट्ठे चालीस, मतलब 8 मिनट तक ये दोनों चलते रहेंगे। उसके बाद बचे 40 लीटर भर जाएगा, है ना, फिर उसके बाद 20 लीटर बचा रहेगा जो कि ये वाला अकेले 10 मिनट में भर देगा। मतलब कि हमारा उत्तर क्या हो जाएगा, 8 मिनट। ये तो पूछ रहा है कि कितनी देर बाद बंद हो जाएगा वो, तो 8 मिनट दोनों चलेंगे, है ना। क्लियर एकदम सिंपल सा। अब देखो सिंपल तो नहीं है, मतलब कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए ध्यान से समझ लेना। ए तथा बी दो Pipe है, एक हौज को क्रमशः 20 मिनट में और 25 मिनट में भर सकते हैं। दोनों Pipe साथ साथ खोले जाते हैं, लेकिन 5 मिनट पश्चात बी को बंद कर दिया जाता है। हौज भरने में कितना समय लगेगा, देखो वो एकदम वैसे सवाल है दोस्तों। ए है और बी है, ए 20 मिनट और बी 25 मिनट। अब दोनों का एलसीएम क्या कर देंगे, 100 कर दो, सीधा सीधा काम अपना हो जाएगा। तो 20 पंचे 100, 25 चौका 100, ये एक मिनट में 5 लीटर, ये लीटर है समझ लो, जो एलसीएम आता है वो लीटर है। ये एक मिनट में 5 लीटर, ये एक मिनट में 4 लीटर भरता है। कह रहा है कि पाँच मिनट बाद, 5 मिनट बाद बी बंद हो जाता है, तो पाँच चार नौ, नौ पचे पैंतालीस। अगर देखो 5 मिनट में ये दोनों मिलकर कितना भरेंगे, एक मिनट में ये दोनों 9 लीटर भर रहे हैं और 5 लीटर में 5 मिनट में 45 लीटर भर दिए। 45 लीटर भर दिए तो कितना बचा, 55 लीटर बचा। अब पूछ क्या रहा है, 55 लीटर अभी भरना है, हौज भरने में लगने वाला कुल समय पूछ रहा है। देखो 5 मिनट तो यही चल गया, चलो 5 मिनट तो अभी हो चुका है, हमने यहाँ 5 मिनट लिख दिया है ना। अब 55 बचा कौन सा, कौन सा बंद, कौन सा, बी वाला बंद था, बचा सिर्फ ए वाला है। एक मिनट में 5 लीटर भरता है तो ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह आ जाएगा, मतलब ग्यारह प्लस पाँच सत्रह, सोलह मिनट लग जाएगा कुल, 16 मिनट कुल लग जाएगा। बात सिंपल सी है कि नहीं।
अब देखो ये वाला, दो Pipe ए और बी किसी टंकी को क्रमशः 30 मिनट और 45 मिनट में भर सकते हैं। दोनों पाइपों को खोल दिया जाता है। टंकी को ठीक 20 मिनट में भरने के लिए Pipe बी को कितने समय बाद बंद कर देना चाहिए? सेम क्वेश्चन ऐसे ही मैंने आपको बताया था, अब क्वेश्चन नहीं है, यही आखिरी होमवर्क के लिए अब दे देता हूं इसको, ठीक है। सेम क्वेश्चन इसके पहले जो बताया था मैं एकदम ऐसे ही था, उसको जो देखा होगा सो समझा होगा, फिर से देख लेना, इसीलिए अगर ना आए तो। इसलिए मैं क्यों छोड़ता हूँ एक क्वेश्चन, क्योंकि ये बहुत खास क्वेश्चन है, स्नातक स्तरीय का है, कोई ऐसा ऐरा गैरा क्वेश्चन नहीं, दमदार है एकदम माना जाता है, लेकिन है एकदम सिंपल, जैसे मैंने बताया अगर कर लोगे बहुत आसानी से कर लोगे। तो बस दोस्तों यहीं पे क्लास भी आपकी समाप्त होती है, Pipe और टंकी वाला। अब अगला टॉपिक क्या चाहिए ये भी कमेंट बॉक्स में बताना, और किस एग्जाम की तैयारी आप कर रहे हो ये भी थोड़ा बता दिया करो, उसी हिसाब से मैं आपके लिए क्वेश्चन लेके आता रहूँगा, ठीक है दोस्तों। और जो नए हो जुड़ जाना ज़रूर, और शेयर वेयर भी कर देना दोस्तों के साथ भी, ठीक है, पढ़ लिख लो। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। सब लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जो नए हो, और लाइक भी कर दिया करो थोड़ा सा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।